Hello student, welcome you all uh, to the youtube channel Voice of Study. This is me Haider sir students. So आप सभी व्यूअर्स का, सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। So today we are going to discuss about third poem of class 10th English subject, a tiger in the zoo. तो इस पोएम का एक्सप्लेनेशन जो है वो क्लास में हो चुका है, हमने कर दिया है। बट, uh, आज हम लोग जो है वो इसका एम सी क्यूज़ अटेम्प्ट करेंगे, multiple choice question जो लैंग्वेज स्टडी है, पेज नंबर 54 पे आपकी बुक में है ये, ठीक है। सो वंस अगेन, uh, उन व्यूवर्स से, उन स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है जो फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हैं कि हमारे चैनल voice of study को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार से इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहें। So let's come to the question. यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, लैंग्वेज स्टडी से रिलेटेड multiple choice question जो है वो ये है पहला कि the poem draws a contrast. Contrast का मतलब विरोधाभास जो है बिटवीन। तो आप जो यहाँ पे पोएम में आपने देखा होगा जो विरोधाभास है, जो कंट्रास्ट है, वो दो चीज़ों के बीच में है, एनिमल्स, ह्यूमन बींग्स या Tiger in ए ज़ू या Tiger in ए फॉरेस्ट, इन दोनों में है, या Tiger in ए ज़ू या ह्यूमंस के बीच में है, या ह्यूमंस Tiger इन फॉरेस्ट है। तो इन फोर ऑप्शन में से आपको चूज़ करना है, ठीक है। तो इसका correct option option number B होगा, Tiger इन अ ज़ू और Tiger in ए फॉरेस्ट। तो ये दोनों, अ, यानी टाइगर्स के बीच में जो है वो कंट्रास्ट किया है पोएट ने, ठीक है। आपने पोएम में जब हम एक्सप्लेन कर रहे तो देखा होगा। तो इसका correct option option number B है। Let's come to the next. यहाँ पे नेक्स्ट है what has been personified in the poem. तो पोएम में पर्सोनिफाई का मतलब जो मानवीकरण होता है, मतलब मानव या जो ह्यूमन बीइंग चीज़ें होती हैं उनका जो व्यू होता है, यानी नॉन लिविंग थिंग में, निर्जीव चीज़ों में, अ, जीवित किसी चीज़ का व्यू डालना, ठीक है, ऐसा उसको, अ, प्रेजेंटेशन या प्रस्तुत करना कि वो जीवित हो, तो उसको बोलते हैं पर्सन, अ, पर्सोनिफाई करना, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें ये बताना है कि what has been personified in the poem. Poem में क्या पर्सोनिफाई किया गया, किसको, Tiger को, फॉरेस्ट को, ज़ू को या ऑल ऑफ द एबव को, ओके। तो सेकंड का आप, अ, कमेंट करें अपने, अ, व्यू से कमेंट बॉक्स में कि करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, बट यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो है वो ए होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है, Tiger, ठीक है। Tiger को जो है वो पोएट ने यहाँ पे पर्सोनिफाई किया हुआ है, ओके, मानवीकरण एक तरीके से उसका किया है उसने। Let's come to the next question, question number 3, name the poetic device. Poetic device का मतलब आप समझ रहे होंगे फिगर ऑफ स्पीच, ठीक है। यूज्ड इन द लाइन, यहाँ पे जो लाइन में यूज़ किया गया वो भी आपको बताया गया, इन हिज क्वाइट रेज। तो ये जो इन हिज क्वाइट रेज है इसमें कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुई है आपको बताना है। मेटाफर है, एसोनेंस है, ऑक्सीमोरोन है या कॉन्सोनेंस है। अभी थोड़ी देर पहले यानी फर्स्ट पोएम में या सेकंड पोएम में शायद हम जो एम सी क्यूज अटेम्प्ट कर रहे थे तो फिगर ऑफ स्पीच हमने बताया था कि जो एलिट्रेशन होता है। एलिट्रेशन के अंतर्गत ही यही दोनों, ये दोनों चीज़ें आती हैं, एसोनेंस या कॉन्सोनेंस, ठीक है। एसोनेंस क्या होता है? जब वावेल साउंड, साउंड जो है वो रिपीट हो और उसका प्रोनाउंसिएशन सेम हो तो वहाँ पे एसोनेंस होता है, और अगर कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रहा है तो वहाँ पे कॉन्सोनेंस होता है। बट ये दोनों ही जो है वो, अ, रिप्रेजेंट करते हैं किसको? एलिट्रेशन को। बट यहाँ पे आपको बताना है इस क्वेश्चन नंबर थ्री में कि फिगर ऑफ स्पीच करेक्ट क्या है, किस कॉन्टेक्स्ट में, in his, uh, quiet rage, in his quiet rage के कॉन्टेक्स्ट में ये चारों में कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा, तो आपको जो है वो कमेंट करना है। हम आपको बता देते हैं कि थर्ड का करेक्ट ऑप्शन जो है वो सी होगा करेक्ट, ठीक है। यहाँ पे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ऑक्सीमोरोन, ऑक्सीमोरोन का मतलब होता है विरोधाभास, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन हिज क्वाइट रेज का मतलब इन हिज क्वाइट रेज यानी दो वर्ड ऐसे हों जिनमें विरोधाभास हो। क्वाइट का मतलब होता है शांत होना, ठीक है, और रेज का मतलब होता है बहुत ज़्यादा जो है वो, अ, गुस्सा होना। तो दोनों ही देखिए एक दूसरे से, अ, यानी विरोधाभासी, अ, व्यू दे रहे हैं, एक दूसरे से जस्ट अपोजिट है, बट ये इनका यूज़ हुआ है। तो इस, इसी प्रकार के दो वर्ड जो आपस में जस्ट अपोजिट हों और उनका यूज़ पोएम में हो या लाइन में हो तो उन्हें हम बोलते हैं ऑक्सीमोरोन। तो इसका correct option option number C होगा। Okay, let's come to the question number fourth. Question number fourth आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे, name the poetic device used in the line on pads of velvet quiet, ठीक है। तो इसमें कौन से पोएटिक डिवाइस या फिगर ऑफ स्पीच का यूज़ किया गया, कॉन्सोनेंस, एसोनेंस, मेटाफर या ऑक्सीमोरोन। आपको क्वेश्चन नंबर फोर के लिए कमेंट करना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर सी होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है, मेटाफर, ठीक है। मेटाफर आपको मालूम है कि मेटाफर और सिमिली जो है वो सेम होते हैं, बट थोड़ा सा फ़र्क होता है। मेटाफर क्या होता है कि हम डायरेक्ट जो है वो किसी चीज़ का कंपैरिजन कर देते हैं। तो on pads of velvet, velvet quiet, यहाँ पे डायरेक्ट कंपैरिजन किया गया है, ठीक है, वेलवेट क्वाइट। तो इसलिए जो है वो यहाँ पे क्या हुआ, मेटाफर हुआ। और सिमिली का यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ पे, अ, एस या लाइक या सो का यूज़ होता है, तो यहाँ पे उसका यूज़ हुआ नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा, मेटाफर होगा। Let's come to the question number five. Five क्या है, why should be, why should he be lurking in shadow, ठीक है। तो इसमें फोर ऑप्शन है, out of fear, out of anger, to catch the deer या बोथ ए एंड बी। तो आप कमेंट करें कि इसमें फाइव का करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ। ओके, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, टू कैच द डियर, ठीक है। और टू कैच द डियर में डियर की स्पेलिंग थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गई है, यहाँ पे इसकी करेक्ट स्पेलिंग होगी डी डबल ई आर, ठीक है। डियर का मतलब होता है हिरन, डी डबल ई आर जो है वो इसकी बिल्कुल करेक्ट स्पेलिंग होगी।
तो इसको आप लोग माइंड में करेंगे और इसका ऑप्शन जो है वो सी बिल्कुल करेक्ट है। Okay, let's come to the question number six. Question number six क्या है? What describe tiger in cell. तो Tiger इन सेल जो है वो इसका क्या मतलब, वो इसका क्या अर्थ निकल रहा है पोएम में जो Tiger इन सेल है, ठीक है। तो आपको सिक्स के लिए कमेंट करना है। इसका जो, अ, ऑप्शन है आप देख रहे होंगे, locked in concrete cell, snarling around of houses, shadow long cross या ब्रिंग हिज वाइट फैंग्स। तो यहाँ पे जो, अ, सिक्स के लिए, अ, करेक्ट ऑप्शन होगा वो आप, अ, एक मिनट के अंदर जो है वो सर्च करके कमेंट भी करें और हम इसका करेक्ट ऑप्शन बताते हैं आपको। तो सिक्स का जो करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट्स वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आपने पोएम में देखा होगा कि लॉक्ड इन कंक्रीट सेल इसका यूज़ किया गया है, तो ए ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट है। Let's come to the seventh question. Question number seven है, by ignoring visitors what is the poet trying to say. यानी इग्नोर करके विजिटर्स को, जो आते हैं आने वाले लोग घूमने वाले, तो उनको इग्नोर करके पोएट ट्राइंग टू से क्या कहना चाह रहा है। तो ऑप्शन कई हैं यहाँ पे। पहला है tiger knows his power is restricted. तो जो Tiger है वो जानता है कि उसका पावर जो है वो रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब कम किया गया है, रोका गया है उसके पावर को। या there is no use of showing rage, गुस्सा दिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है। He is less terrorising because of the cage या ऑल ऑफ द अबव। तो करेक्ट ऑप्शन आपको चूज़ करना है क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए। Let's do comment, comment box में अपने भी आप जो है वो ऑप्शंस ड्रॉप करते रहें, देते रहें। ओके, तो सेवन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर डी होगा। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि tiger knows his power is restricted, ये भी सही है। There is no use of showing rage, मतलब कोई फ़ायदा नहीं है रेज का। और he is less terrorising because of the cage, तो केज में जो है वो Tiger क्या होते हैं, कम टेरर, टेरर दिखाते हैं। तो ये सारी चीज़ें सही हैं, इसलिए इसका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। Let's come to the question number eight, what does the tiger hunt near the water hole. तो वाटर होल के नियर में जो है वो Tiger ने क्या शिकार किया, क्या चीज़ जो है वो हंट किया, लायंस, एलिफेंट, डियर या ऑल ऑफ द अबव। तो आपको इसमें से करेक्ट ऑप्शन जो है वो चूज़ करना है। क्वेश्चन नंबर एट के लिए कमेंट करें। इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो सी होगा, डियर। ठीक है, सी इसका जो है वो करेक्ट होगा क्योंकि डियर का उसने हंट किया था near the water hole. Let's come to the question number nine, what is the tiger's attitude towards visitors. तो जो Tiger है उसका क्या एटीट्यूड था, क्या दृष्टिकोण था टुवर्ड्स विजिटर्स का, मतलब विजिटर्स के बारे में जो लोग घूमने आते थे वहाँ पे उनके बारे में क्या उसका व्यू था। तो ऑप्शन आप देख रहे होंगे, लविंग है मतलब प्यार से देखता था, हेटिंग करता था उनसे, इग्नोर करता था उन्हें, या थ्रेटनिंग करता था। तो पोएम जब आपने, अ, देखा जो एक्सप्लेनेशन हुआ है तो उसमें वो जो Tiger है वो क्या करता था, इग्नोर करता था, विजिटर्स को इग्नोर करता था। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Okay, let's come to the last question of this, uh, poem.
क्वेश्चन है what is patrolling at night. तो पेट्रोलिंग जो होती है, निगरानी, तो वो रात में इसका क्या मतलब हुआ? जो what is patrolling at night का मतलब यहाँ पे जो आप ऑप्शन देख रहे होंगे, कार्स है, टाइगर्स है, डियर है, ऑल ऑफ द अबव है। तो किसके बारे में वो पेट्रोलिंग हो रही थी, किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा आपका, वो आपका होगा ए, ठीक है। ए का मतलब कार्स। तो what is patrolling at night का मतलब जो नाइट में पेट्रोलिंग हो रही थी, निगरानी हो रही थी, तो किस चीज़ से हो रही थी? कार से हो रही थी। ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ओके। तो इस तरह से आपके जो एम सी क्यूज़ थे स्टूडेंट्स, वो पूरे अटैम्प्ट हुए चैप्टर सॉरी पोएम थर्ड के लिए, जिसका टाइटल था a tiger in the zoo. Okay, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट करें, हम इसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर कुछ भी आपको जो है वो पूछना है, किसी भी चीज़ का एक्सप्लेनेशन छूटा हुआ है, तो आप कमेंट करें, ठीक है। कमेंट बॉक्स में हम उसका ज़रूर जो है हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेंगे, ओके।